हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो के लिए हमने 20 सिलेक्टेड हिंदी के वाक्य लिए हैं, जिनके कि हमने इंग्लिश में दो ऑप्शंस लिए हैं। उसमें से एक सही है और दूसरा गलत है। हमें बताना है कि सही ऑप्शन कौन सा है। ये सेंटेंसेस किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहला वाक्य, सड़क की मरम्मत की जा रही है। Option are A the road is in repair या B the road is under repair. Right answer is option B the road is under repair. जब भी एक मरम्मत में आता है तो उसको अंडर रिपेयर बोलते हैं, इन रिपेयर नहीं बोलते। अगला वाक्य, वह साइकिल से गिर गया। Option are A he fell off the cycle या B he fell off the cycle. Right is option A he fell off the cycle. O double F तब आता है जब एक से एक चीज़ से दूसरी चीज़ अलग होती है। ऐसे वो साइकिल से गिरा तो उसे साइकिल से अलग हो गया, ऑफ आएगा, ओ डबल एफ आएगा। अगला वाक्य, एक विज्ञापन संक्षिप्त होना चाहिए। Option are A an advertisement should be brief या B a advertisement should be brief. Answer is an advertisement should be brief. Advertisement A से स्टार्ट है, वॉवल से स्टार्ट है और वॉवल साउंड से स्टार्ट भी है, इसलिए एडवर्टीजमेंट के साथ एन आएगा, ए नहीं आएगा। Right is option A, an advertisement should be brief. Next sentence, चुप रहो। इसके दो ऑप्शंस हैं, ए कीप क्वाइटली या बी कीप क्वाइट। सही ऑप्शन है इसका B keep quiet. Next sentence है, मुझे बहुत सारा काम करना है। Options are A I have much work to do, B I have many works to do. सही आंसर है A I have much work to do. Work countable noun नहीं है, इसको काउंट नहीं किया जा सकता और जिसको काउंट नहीं किया जा सकता उसके साथ हम मैनी नहीं लगाएंगे, मच लगाएंगे, इसलिए बी ऑप्शन गलत है, ए ऑप्शन ठीक है, I have much work to do. Next sentence है, आज बहुत गर्मी है। Options are A very hot today, B it's very hot today. Right option is B it's very hot today. A जो है वो सेंटेंस ही नहीं है, ये फ्रेज कह सकते हैं, लेकिन ये सेंटेंस कंप्लीट सेंटेंस नहीं है, तो राइट ऑप्शन है B it's very hot today. Next sentence, कल मेरी छुट्टी है। Options are A tomorrow is my holiday, B yesterday is my holiday.
सही आंसर है A tomorrow is my holiday. हम कल की बात करें, आने वाले कल की बात करें। आने वाले कल की इंग्लिश होती है टुमारो, येस्टरडे होता है जो बीत गया कल। हम आने वाले कल की बात करें कि कल मेरी छुट्टी है तो क्या आना चाहिए? Tomorrow is my holiday. Next sentence, दोबारा ज़रूर आना। Options are A come sure again, B do come again. सही आंसर है बी डू कम अगेन. जब किसी को बोला जाए कि ये काम ज़रूर ज़रूर कर लेना तो डू पहले आ जाता है, वर्ब बाद में आती है। So option A is wrong, B option is right, do come again. Next sentence, लो आ गया सोहन। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Option A here come Sohan या बी सोहन कम्स। सही ऑप्शन है ए here comes Sohan. जब भी हम बोलते हैं लो वो आ गया तो हम क्या बोलते हैं? Here comes, जो भी उस व्यक्ति का नाम है, इसलिए बी ऑप्शन गलत है, सोहन कम्स। ए ऑप्शन ठीक है, here comes Sohan. Next sentence, Nisha को छोड़कर सभी मौजूद थे। इसकी English option A all except Nisha were present, B all except Nisha were present. Spelling except के फर्क हैं। Right option is B all except Nisha were present. Except Nisha का मतलब होता है निशा को छोड़कर, और पहले वाला एक्सेप्ट का मीनिंग होता है स्वीकार करना, जो कि इसमें गलत गलत है। तो option B is right, all except Nisha were present, Nisha को छोड़कर सभी मौजूद थे। नेक्स्ट, वीना और कविता बहनें हैं। इंग्लिश इसकी option A Veena and Kavita are sisters, B Veena and Kavita were sisters. Option A is right, Veena and Kavita are sisters. क्यों? क्योंकि प्रेजेंट की बात हो रही है, वीना और कविता बहनें हैं, इसलिए ऑप्शन ए आएगा। बी ऑप्शन पास्ट टेंस में है कि वो दोनों बहनें थी, ये ऑप्शन ए इज़ राइट. आपको क्या खाना पसंद है या आप क्या खाना पसंद करते हैं? Options are A what you like to eat, B what do you like to eat. Right option is B what do you like to eat. Question वाले सेंटेंस में हमेशा वर्ब के दो टुकड़े करते हैं और पहला टुकड़ा सब्जेक्ट से पहले आता है, इसलिए option B what do you like सही है, ऑप्शन ए गलत है, what you like. Next sentence, Neena छुट्टियों में शिमला जाती है। इसकी English option A Neena goes to Shimla during vacation या B Neena go to Shimla during vacation.
Option A is right, Neena goes. ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है जिसमें कि एक काम हम रूटीन वे में करते हैं। तो नीना छुट्टियों में शिमला जाती है तो नीना के साथ आएगा गोज। ही शी इट का प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यूज़ करते समय वर्ब के साथ एस या ई एस जोड़ा जाता है। नेक्स्ट सेंटेंस, मैं एक सप्ताह के भीतर वापस आ जाऊंगा। ऑप्शंस हैं A I shall be back within a week, B I shall be back in a week. Right option is A, I shall be back within a week. Within a week का मतलब होता है कि वीक ख़त्म होने से पहले पहले उसके अंदर अंदर आ जाऊंगा। इन ए वीक का मतलब होता है कि वीक ख़त्म होते ही मैं आ जाऊंगा। So option A is right. Next वाक्य, जहाँ चाह है वहाँ राह है। इसके options where there is will there is a way या where there is a will there is a way. Right option is A, where there is will there is a way. Will के साथ अ नहीं आएगा, विल एक काउंटेबल नाउन नहीं है इसलिए इसके साथ अ नहीं आएगा। So option A is right, where there is will there is a way. Option B is wrong. Next देखते हैं, शोर मत करो। Options are A don't make a noise, B don't make noise. Right option is A, don't make a noise. Noise तो काउंटेबल नाउन नहीं है लेकिन इसके साथ हमने अ लगाया क्योंकि ये फ्रेज है इंग्लिश की मेक ए नॉइस मीन्स शोर करना, इसलिए बी ऑप्शन गलत है, ऑप्शन ए ठीक है, don't make a noise. Next देखते हैं, अमीरों को गरीबों की मदद करनी चाहिए। Options are A the rich should help the poor, B या B rich should help poor. Right option is A, the rich should help the poor. किसी भी एडजेक्टिव के साथ अगर हम द लगाते हैं तो वो पूरी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है। जैसे रिच एक एडजेक्टिव है लेकिन इसके साथ हमने द लगा दिया, द रिच, तो ये पूरी अमीर लोगों की को रिप्रेजेंट करता है। ऐसे ही पुअर के साथ अगर द लगा दिया तो पूरी पुअर जाति को वो रिप्रेजेंट करता है। तो इसलिए option A is right. Next sentence, मुझे आशा है कि आप स्वस्थ होंगे। Options are A I hope you are enjoying good health या B I hope you are keeping good health.
Right option is A, I hope you are enjoying good health. Good health अगर है तो उसके लिए हम एंजॉइंग गुड हेल्थ बोलते हैं, लेकिन अगर बैड हेल्थ है तो उसके लिए हम कीपिंग बैड हेल्थ बोलते हैं। So option B is wrong, option A is right, I hope you are enjoying good health. Next sentence, इन दिनों उसका स्वास्थ्य खराब चल रहा है। Options are A, these days he is keeping bad health, या B, these days he is enjoying bad health. Option A is right, जैसे कि पहले बोला है, बैड हेल्थ अगर है तो हम कीप बैड हेल्थ बोलेंगे, अगर अच्छी हेल्थ है तो हम बोलेंगे enjoying good health. Next sentence, मेरा घर खाली पड़ा है। Options are A, my house is lying vacant, या B, my home is lying vacant. Right option is A, my house is lying vacant. House और होम में फ़र्क क्या होता है? हाउस होता है दीवारों का बना, होम होता है जब उसके अंदर लोग आके रहना शुरू कर देते हैं तो उसको होम कहते हैं। So option B is not right, option A is right. ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए and thank you for watching.